नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सबको पता है 10 जून को राज्य rajya sabha की सीटों के लिए चुनाव हुआ था। इसके अंदर अपन पूरा समझेंगे किस हिसाब से rajya sabha की कितनी rajya sabha की कितनी सीटें होती हैं, किस हिसाब से उसका चयन होता है, इनकी वोटों की गिनती कैसे होती है। और एक आर्टिकल आया था अभी, कार्तिकेय शर्मा जो कि rajya sabha के कैंडिडेट थे, उन्होंने अजय माकन को हरा दिया है, जबकि अजय माकन के पहली प्रेफरेंस के वोट ज़्यादा थे। इन सबको अपन आगे की स्लाइडों में समझेंगे, ठीक है। देखिए, election commission of India, election commission of India ने 15 राज्यों की मई 2020 में सत्तावन rajya sabha सीटों के लिए इलेक्शन का, इलेक्शन का अनाउंसमेंट किया है। ये होता है द्विवार्षिक। आप सब जानते हो rajya sabha की, rajya sabha की जो टर्म होता है वो छः साल का होता है, छः साल का होता है और हर दो साल में इसके एक तिहाई सदस्य कार्यकाल पूर्ण कर लेते हैं, उनकी जगह पे नया चुनाव होता है। तो rajya sabha की सत्तावन सीटों के लिए पंद्रह राज्यों में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने, election of commission of India इसलिए लिखा है क्योंकि लोग, आप सब जानते हो, राष्ट्रपति के चुनाव, उपराष्ट्रपति के चुनाव, rajya sabha के चुनाव, लोकसभा के चुनाव, विधानसभा के और विधान परिषद के जो चुनाव होते हैं वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया द्वारा किए जाते हैं। और जो पंचायती राज के चुनाव हो गए, जैसे आर्टिकल ये अपने अनु तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन था, उसके जो चुनाव होते हैं वो राज्य निर्वाचन आयोग होता है उसके द्वारा करवाए जाते हैं, इसलिए यहाँ पे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया लिखा हुआ है। सत्तावन सीटों में से इकतालीस जो मेंबर थे वो निर्विरोध निर्वाचित हो गए और बाकी सत्तावन में से इकतालीस पे हो गए, सोलह सीटें बची। उसमें चार, चार राज्यों में राजस्थान की चार सीटें, हरियाणा की दो, महाराष्ट्र की छः, कर्नाटक की चार, इनके लिए चुनाव हुए दस जून को। अब आप ये पूछोगे कि इकतालीस चुनाव निर्विरोध कैसे हो गए, चलो इसको समझते हैं। ये मान लो राजस्थान में जैसे चार सीटों के लिए चुनाव होना है, चार कैंडिडेट हैं, सचिन तेंदुलकर है, रेखा है, जावेद अख्तर है, हेमा मालिनी है, चार सीटें हैं, चार ही कैंडिडेट हैं, तो इनके लिए चुनाव करवाने की ज़रूरत नहीं है, वो चारों के चारों अपने आप चयनित हो जाएँगे। मान लो चार rajya sabha की सीटें हैं राजस्थान में, पांचवें कैंडिडेट गोविंदा भी आ गए, पाँच लोगों ने नामांकन कर दिया, तो अब निर्विरोध निर्वाचित नहीं हो सकते चार लोग, इसके लिए चुनाव करवाना पड़ेगा। चुनाव की प्रोसेस क्या है, कैसे वोटों की गिनती होती है, वो अपन आगे समझेंगे। एक बार rajya sabha का मोटा-मोटा गणित समझते हैं कि क्या है क्या नहीं है, ठीक है। आर्टिकल 79 जो है भारतीय संविधान का आर्टिकल 79, उसमें लिखा हुआ है कि there shall be a parliament, एक संसद होगी, भारत की संघ का एक, संघ की संसद होगी जिसमें तीन चीज़ें होंगी। नंबर एक प्रेसिडेंट, दो हाउस होंगे, जिसमें से एक को बोलेंगे द काउंसिल ऑफ़ स्टेट, जिसको अपन rajya sabha बोलते हैं। नंबर तीन हाउस ऑफ़ पीपल्स, जिसको अपन लोकसभा बोलते हैं। तो यानी कि संसद के अंदर कौन कौन शामिल होता है? संसद के अंदर राष्ट्रपति होता है, दोनों सदन होते हैं, यानी कि तीनों को काउंट किया जाता है। Maximum strength of rajya sabha rajya sabha की अधिकतम संख्या सीटों की हो सकती है ढाई सौ। ढाई सौ में से दो सौ अड़तीस होते हैं, वो तो मैक्सिमम निर्वाचित हो सकते हैं। और बारह मेंबर हैं जिनको राष्ट्रपति द्वारा नॉमिनेट किया जाएगा, जो साहित्य, कला, विज्ञान और समाज सेवा के क्षेत्र में विशेष कार्य करते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। आज की वर्तमान स्थिति के अंदर प्रेजेंट स्ट्रेंथ ऑफ rajya sabha अधिकतम हो सकती है ढाई सौ, लेकिन वर्तमान के अंदर दो सौ पैंतालीस हैं, दो सौ तैंतीस और बारह। दो सौ बारह तो नॉमिनेटेड हो गए, अधिकतम संख्या चुनाव वालों की हो सकती है दो सौ अड़तीस, लेकिन वर्तमान में दो सौ तैंतीस सीटों के लिए चुनाव हो रहे हैं। इन दो सौ तैंतीस जो सदस्य हैं इनका चुनाव होता है elected member of legislative assemblies of states and union territories, यानी कि राज्यों की विधानसभा और यूनियन टेरिटरीज की अगर विधानसभा है, जैसे कि दिल्ली के अंदर है और पुडुचेरी के अंदर यूनियन टेरिटरी में विधानसभा है, उनके जो निर्वाचित सदस्य होंगे, निर्वाचित एमएलए। अब आप पूछोगे एमएलए तो सभी निर्वाचित होते हैं, हाँ ठीक बात है, एमएलए निर्वाचित होते हैं, लेकिन अपने संविधान के अंदर प्रावधान है, अगर किसी रा-, राज्यपाल को लगता है उस राज्य के अंदर, उस राज्य विधानसभा के अंदर एंग्लो इंडियन का उचित प्रतिनिधित्व नहीं है, तो वो एक एंग्लो इंडियन व्यक्ति को एमएलए नामित कर सकते हैं राज्यपाल महोदय। तो वो अगर किसी विधानसभा के अंदर एक एंग्लो इंडियन एमएलए नामित होगा तो वो rajya sabha के चुनाव के अंदर वोट नहीं डाल सकता, क्योंकि वो इलेक्टेड नहीं है, वो नॉमिनेटेड है। ठीक है, इन टोटल आठ मेंबर्स यूनियन टेरिटरी से आठ चुने जाते हैं। दिल्ली से तीन, क्योंकि दिल्ली में विधानसभा है, पुडुचेरी से एक सीट है, और जम्मू कश्मीर पहले राज्य हुआ करता था, इसको अब यूनियन टेरिटरी बना दिया है, यानी कि संघ शासित प्रदेश बना दिया, केंद्र शासित प्रदेश बना गया, बना दिया। जम्मू कश्मीर को टूट के दो भागों में डिवाइड किया गया, एक तो जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी बना है अभी और एक लद्दाख बना है। लद्दाख यूनियन टेरिटरी रहेगा, उसके अंदर जम्मू कश्मीर भी यूनियन टेरिटरी है, लेकिन इसका, इसके अंदर विधानसभा होगी। अभी परिसीमन का कार्य चल रहा है, परिसीमन का कार्य पूर्ण होते ही वहाँ पे चुनाव करवाए जाएँगे, जो विधानसभा, विधानसभा चुनी जाएगी उसके जो विधायक होंगे वो चार rajya sabha के सदस्यों को चुनेंगे। तो आठ टोटल हो गए, दो सौ तैंतीस में से आठ हटा दिए, दो सौ पच्चीस राज्य, दो सौ पच्चीस सदस्य जो हैं वो राज्यों की विधानसभाओं से आएँगे। किस राज्य से कितनी, किस राज्य से कितने rajya sabha सदस्य आएँगे, किस किस विधानसभा से, किस राज्य विधानसभा से कितने सदस्य आएँगे, ये संविधान की अनुसूची चार के अंदर दिया हुआ है। The fourth schedule जो अनुसूची चार है, उस चार के अंदर बताया गया है किस राज्य से और किस संघ शासित प्रदेश से कितने rajya sabha सदस्य चुन के आएँगे। उनकी लिस्ट देखते हैं। जैसे आंध्र प्रदेश से ग्यारह हैं, अरुणाचल से एक है, आसाम से सात है, यूपी की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है तो वहाँ से इकतीस सबसे ज़्यादा मेंबर होंगे। अट्ठाईस राज्य हो गए, अट्ठाईस राज्यों से टोटल दो सौ पच्चीस हो गए, तीन, चार और चार, आठ, आठ संघ शासित प्रदेशों की विधानसभाओं से चुन के आएँगे, दो सौ पच्चीस प्लस आठ नॉमिनेटेड होंगे बारह, टोटल दो सौ पैंतालीस हो गया। आज जो प्रेजेंट विधान प्रेजेंट में rajya sabha की जो स्ट्रेंथ है वो दो सौ पैंतालीस है, ठीक है। अब समझते हैं इसका इलेक्शन का प्रोसेस क्या होता है। चुनाव की प्रक्रिया दो तरीके की होती है। एक तो अपन जिसको बोलते हैं PR with STV, proportional representation with single vote transfer, Hindi में बोलते हैं आनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय मत पद्धति। दूसरा होता है first past the post voting system. जो अपने लोकसभा के विधानसभा के जो एमएलए एमपी चुने जाते हैं वो फर्स्ट पास्ट द इस, इस सिस्टम से चुने जाते हैं, जिसके अंदर मान लो तीन कैंडिडेट हैं, ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, टोटल वोटर हैं सौ, इन महोदय को वोट मिले चालीस, इनको वो इनको वोट मिले दस, पैंतालीस और दस पचपन, इसको चलो सैंतालीस कर देते हैं, सैंतालीस और दस मिले, शेष बचे हुए मिले बी को, तो इसमें सबसे ज़्यादा वोट मिले ए को, तो ए एमएलए एमपी के लिए निर्वाचित हो जाएगा। इसमें यह ज़रूरी नहीं कि आपको पचास परसेंट ज़्यादा ही वोट चाहिए होते हैं, किसी को भी जो सिंगल लार्जेस्ट नंबर होगा वो एमएलए एमपी जीत जाएगा। अपने पंच सरपंच पंचायतों के हो गए चाहे नगर पालिकाओं के चुनाव हो गए, वो सभी इसी सिस्टम से होते हैं। लेकिन राष्ट्रपति का हो गया, उपराष्ट्रपति का हो गया, rajya sabha के चुनाव हो गए, और जिन राज्यों में विधान परिषद है उनके चुनाव होते हैं पीआर विद एसटीवी सिस्टम से। इसको थोड़ा सा समझते हैं, PR with STV, STV system कैसे होता है। rajya sabha के चुनाव भी इसी सिस्टम के तहत किए जाते हैं। चलो, ये एक सैंपल बैलेट पेपर है। rajya sabha के चुनाव होते हैं बैलेट पेपर पर, ये सैंपल बैलेट पेपर है अपना, ठीक है। ये सिंपल बैलेट पेपर, मान लो कि तीन कैंडिडेट हैं, सचिन तेंदुलकर, रेखा और जावेद। कोई भी एमएलए होगा तो यहाँ, यहाँ पे इसके आगे प्रेफरेंस मार्क करेगा, मार्क ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस, यानी कि कोई भी सदस्य है, मान लो जावेद अख्तर हैं, इंडिया आईएनसी के, इंडियन नेशनल कांग्रेस, कांग्रेस के कैंडिडेट हैं, ये बीजेपी के हैं और ये भी रेखा जी भी बीजेपी की हैं। कोई कांग्रेस का एमएलए होगा वो सबसे पहले वो इसको अगर वोटिंग करनी होगी, उसको जावेद अख्तर कांग्रेस के कैंडिडेट है, कांग्रेस का एमएलए होगा तो इनके आगे प्रेफरेंस रखेगा एक नंबर। यहाँ पे संख्या लिखनी पड़ती है, कोई ये कहे कि नहीं नहीं मैं तो एक नहीं लिखूँगा, यहाँ पे टिक लगाऊँगा, टिक लगाते ही वो वोट इनवैलिड हो जाएगा। आपको प्रेफरेंस ही लिखनी पड़ेगी वन टू के ऑर्डर में। तो कोई कांग्रेस का एमएलए है तो वो सिंपल वन लिखेगा, बाकी बीजेपी वाले एमएलए, बीजेपी वाले जो कैंडिडेट हैं उनके सामने कुछ भी नहीं करेगा। मान लो कोई बीजेपी का बीजेपी का एमएलए है और इनको बीजेपी के एमएलए है और बीजेपी के कैंडिडेट को उसको वोट करना है, तो मान लो किसी को लगता है सचिन तेंदुलकर को प्रथम वरीयता देता है तो इसको दूसरी दे देगा। जावेद अख्तर कांग्रेस का है तो उसको वरीयता नहीं देगा, रिक्त स्थान छोड़ देगा। या फिर वन टू थ्री किसी किसी भी ऑर्डर में दे सकता है, या फिर इसको वन दे सकता है या इसको दो दे सकता है। ये जिसको वन दिया उसको प्रथम वरीयता का वोट माना जाएगा, जिसको दो दिया उसको द्वितीय वरीयता का वोट माना जाएगा। और फिर इनकी गिनती कैसे होती है वो अपन आगे समझेंगे। ये एक सिंपल बैलेट पेपर का प्रारूप है जिस हिसाब से चुनाव होता है, ठीक है। इसका एक फॉर्मूला है किस हिसाब से अपने को rajya sabha के अंदर वोटिंग होती है और वोट की काउंटिंग कैसे होती है। वोट्स नीडेड टू विन, जीतने के लिए कितने वोट चाहिए अगर किसी भी जगह पे एक rajya sabha की सीट फिलअप की जानी है तो, ठीक है। Valid vote cast upon seats to fill plus one और उसके टोटल में प्लस वन करते हैं। मान लो एग्जाम्पल लेते हैं राजस्थान का। राजस्थान में टोटल एमएलए हैं 200। मान लो वहाँ पे एक सीट rajya sabha की खाली हुई है, वो एक सीट भरी जानी है, तो वैलिड वोट कास्ट कितने हो गए 200। rajya sabha की सीट कितनी भरी जानी है एक, प्लस में एक कर दिया और इसके प्लस में एक, तो ये 100 प्लस एक, यानी कि जिस भी कैंडिडेट को 101 विधायकों के वोट मिल गए वो जीत जाएगा, ठीक है। दूसरा एग्जांपल लेते हैं, अगर एक से ज़्यादा सीटें भरी जानी है तो उसमें क्या करते हैं, किसी भी एमएलए का एक एमएलए का एक वोट है उसकी वैल्यू अपन 100 मान लेते हैं। मान लो राजस्थान में 200 एमएलए हैं, मान लो चार सीटें भरी जानी है, जैसे कि चार सीटें अभी खाली भी हुई हैं, प्लस वन, तो 200 डिवाइडेड बाई पाँच प्लस वन, पाँच सौ को बीस, चालीस प्लस वन, यानी कि जिस भी कैंडिडेट को इकतालीस वोट मिल गए तो वो कैंडिडेट जीत जाएगा। इकतालीस का मतलब क्या हो गया, हर विधायक की वैल्यू है 100, यानी कि जिसको इकतालीस सौ, इसको 100 से मल्टीप्लाई करके देखते हैं, 200, हर विधायक की वैल्यू 100 है इसलिए 100 से गुणा कर दिया इसको, divided by four plus one plus one, तो ये हो गया चार हज़ार प्लस वन, यानी कि जिसको चार हज़ार और एक, इस मत मूल्य, इतना मूल्य, मतों का मूल्य मिल गया तो वो कैंडिडेट जीत जाएगा। चालीस विधायक हैं उनका तो वैल्यू हो गई चार हज़ार एक ज़्यादा है, यानी कि एक विधायक की एक वैल्यू ज़्यादा होगी, कम से कम इकतालीस विधायकों का इसको सपोर्ट चाहिएगा तब ये कैंडिडेट जीतेगा। इस हिसाब से इनकी गणना होती है। दूसरा एग्जाम्पल देख लो, मान लो हरियाणा में नब्बे विधानसभा नब्बे विधानसभा सीटें हैं, वहाँ पे दो सीटें खाली हो रही हैं, दो पे चुनाव होना है, प्लस वन, तीस प्लस वन, यानी कि जहाँ पे अगर उसको इकतीस एमएलए का वोट मिल गया तो वो कैंडिडेट जीत जाएगा। ठीक है, अब लाइव उदाहरण लाइव उदाहरण से समझते हैं। ये है राजस्थान विधानसभा में टोटल एम एल दो सौ ही आप जानते हो। कांग्रेस प्लस कांग्रेस प्लस का मतलब जो छोटी मोटी पार्टियाँ और जो है, जैसे भारतीय ट्राइबल पार्टी हो गई और जो सीपीएम हो गई, एक राष्ट्रीय लोकदल के एक विधायक हैं, उन सब का सपोर्ट कांग्रेस को था तो 113 सीटें इनकी हैं, बीजेपी के पास इकहत्तर सीटें हैं, तीन तीन राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के हैं और इंडिपेंडेंट तेरह हैं। ठीक है, rajya sabha सीटें चार हैं वहाँ पे, तो उनको एक के लिए कितना वैल्यू चाहिएगी वो अपन ने पहले देखा है, 200 डिवाइडेड बाई पाँच प्लस वन इक्वल्स टू इकतालीस। अगर किसी भी कैंडिडेट को इकतालीस विधायकों का वोट मिल गया तो वो जीत जाएगा। वैल्यू अपन निकाल के देखी थी चार हज़ार एक है। rajya sabha के जब राजस्थान में चुनाव हुए दस तारीख को, तो उसमें एक सौ निन्यानवे वैलिड वोट ही पड़े, एक विधायक का वोट मान्य नहीं हुआ। तो फॉर्मूला क्या था, कितने वैल्यू चाहिए, वैलिड वोट कास्ट कितने हुए, वन नाइन्टी नाइन इंटू सौ divided by four plus one plus one. ठीक है, ये आ जाता है, मल्टीप्लाई करोगे थ्री नाइन वन जीरो तो थ्री नाइन एट वन, यानी कि उनचालीस से ज़्यादा चाहिए, उनचालीस सौ से ज़्यादा, उनचालीस विधायकों के वोट हो गए, उनचालीस प्लस एक विधायक का, यानी कि लगभग चालीस विधायकों का इनको समर्थन चाहिए होगा किसी एक कैंडिडेट को जीतने के लिए। ठीक है, अब वोटिंग जब हुई तो क्या पोजीशन बनी, रणदीप सुरजेवाला कांग्रेस के थे, मुकुल वासनिक जी कांग्रेस के थे, प्रमोद तिवारी कांग्रेस के थे, बीजेपी के घनश्याम तिवारी थे और सुभाष चंद्रा जी भी इंडिपेंडेंट थे, लेकिन उनको बीजेपी वालों ने सपोर्ट किया था। ठीक है, पहली प्रेफरेंस के वोट डले, इनको तियालीस वोट, इनको बयालीस, इनको इकतालीस, इनको तियालीस, इनको तीस। ठीक है, इनका सौ सौ जीतने के लिए अपन ने एक सौ निन्यानवे वैलिड वोट थे, उनको जीतने के लिए चाहिए मत मूल्य उनचालीस सौ इक्यासी का, तो इनका एक विधायक का सौ मूल्य होता है तियालीस सौ, बयालीस सौ, इकतालीस सौ और तियालीस सौ, यानी कि सबका इस जो रिक्वायर्ड मत मूल्य है उससे ज़्यादा वोट मिले हैं, तो ये चारों कैंडिडेट जीत गए, सुभाष चंद्रा जी हार गए। तो इसमें अपने को सेकंड प्रेफरेंस के वोट काउंट करने की ज़रूरत ही नहीं है, ये सिंपल साधारण चुनाव हो गया। इसके अंदर सेकंड प्रेफरेंस के वोटों, किसको सेकंड प्रेफरेंस के वोट मिले किसको नहीं मिले, ये अपने को देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, ये साधारण चुनाव हो गया, एक सिंपल इजीली हो गया। अब दूसरा उदाहरण देखते हैं, हरियाणा में भी हुए दो, दो विधान, दो rajya sabha की सीटों के लिए, वहाँ का टोटल एम एल एज नब्बे हैं, बीजेपी के चालीस हैं, जननायक जनता पार्टी के दस विधायक हैं, इंडियन नेशनल कांग्रेस के इकतीस हैं, इंडियन नेशनल लोकदल इनेलो के एक हैं, हरियाणा लोकहित पार्टी का एक विधायक है और इंडिपेंडेंट सात, सात हैं। ठीक है, दो rajya sabha सीटें वहाँ पे खाली हो रही हैं, तो रिक्वायर्ड वोट अपन ने देखा है ninety by two plus one plus one plus one equals to तीस प्लस वन, यानी कि किसी भी विधायक को, किसी भी मेंबर को अगर इकतीस वोट मिल गए तो वो जीत जाएगा। जैसे कांग्रेस के पास इकतीस विधायक हैं, सभी विधायकों का वोट उनको मिल गया तो वो जीत जाएँगे। ठीक है, लेकिन हुआ क्या, वहाँ पे एक इंडिपेंडेंट एमएलए हैं मेहम विधानसभा से, बलराज कुंडू, उन्होंने वोट ही नहीं डाला। यानी कि जो अपन बात कर रहे थे 90 वोट हैं, एक वोट तो गिरा ही नहीं, तो यानी 89 हो गए। और एक कांग्रेस के एमएलए हैं तोशाम विधानसभा से किरण चौधरी जी, उनका वोट रिजेक्ट हो गया क्योंकि उन्होंने गलत तरीके से वोट कास्ट कर दिया बैलेट पेपर पर। गलत तरीके से वोट कास्ट क्या किया, उन्होंने जो कांग्रेस का कैंडिडेट था उसके सामने प्रेफरेंस नंबर वन लिखनी थी, उन्होंने वन ना लिख के उसके आगे टिक्का निशान लगा दिया, तो निर्वाचन आयोग ने इस वोट को भी खारिज कर दिया। यानी कि टोटल वोट पड़े अट्ठासी, वैलिड वोट कितने हो गए अट्ठासी। एक कुलदीप बिश्नोई जी एमएलए हैं कांग्रेस के, उन्होंने क्रॉस वोटिंग कर दी। क्रॉस वोटिंग कर दी, हो सकता है कोई भी विधायक उनको कांग्रेस को करना चाहिए था, कांग्रेस के एमएलए, इन्होंने बीजेपी को वोट दे दिया, तो वोट तो इनका वैलिड था, वैलिड माना जाएगा, इन्होंने क्रॉस वोटिंग करी, तो वैलिड वोट कितने हो गए अट्ठासी। दो विधान, दो rajya sabha की सीटें हैं, two plus one plus one, इसको अपन गिनती करेंगे, ये आ जाएगा two nine three three point three three plus one, तो two nine three four point three three. इतने मत मूल्य के वोट मिलने चाहिए किसी भी एक rajya sabha सदस्य को जीतने के लिए, उनतीस सौ चौवालीस पॉइंट तैंतीस। ठीक है, अब देखते हैं आगे गणित क्या है। कृष्णलाल पंवार बीजेपी के थे, कार्तिकेय शर्मा जी इंडिपेंडेंट थे जिनको बीजेपी ने सपोर्ट किया था, अजय माकन कांग्रेस के थे। ठीक है, पहली प्रेफरेंस के वोटों की गिनती हुई, टोटल वोट कितने हैं, ये अट्ठासी वोट पड़े हैं टोटल। ठीक है, कृष्णलाल पंवार जी को वोट मूल्य कितना चाहिए किसी भी कैंडिडेट को जीतने के लिए, उनतीस सौ चौंतीस पॉइंट तैंतीस। ठीक है, इनको छत्तीस मिल गए, यानी कि इनकी फाइनल वैल्यू छत्तीस सौ हो गई, ये तो जीत ही गए। इनको मिले तेईस और इनको मिले उनतीस, यानी कि इनको मत मूल्य तेईस सौ हो गया, इनका उनतीस सौ हो गया। किसी भी दूसरे, किसी भी कैंडिडेट को जीतने के लिए चाहिए उनतीस सौ चौंतीस पॉइंट तैंतीस, इनके पास चौंतीस मूल्य के वोट कम पड़ गए, इनके पास तो और ज़्यादा कम पड़ गए। फिर अपन देखेंगे दूसरी वरीयता, सेकंड प्रेफरेंस। कृष्णलाल शर्मा जी और ये दोनों बीजेपी के ही थे। कृष्णलाल पंवार जी को छत्तीस विधायकों ने वोट डाला, तो इनके जो छत्तीस विधायकों ने, छत्तीस विधायकों ने तो इनको प्रथम वरीयता दी, फिर साथ में कोई भी विधायक डालेगा वोट तो प्रथम वरीयता तो इनको दे दी, और सभी छत्तीस के छत्तीस विधायकों ने द्वितीय वरीयता इनको इनको लिख दी। कांग्रेस को वो कोई वरीयता देंगे नहीं क्योंकि वो कांग्रेस उनकी पार्टी का कैंडिडेट है नहीं। ठीक है, तो इनको मिले, कार्तिकेय शर्मा जी को वोट मिले तेईस, सेकंड वरीयता के वोट छत्तीस। ठीक है, अब गणित समझते हैं कि दूसरी वरीयता के वोट किस हिसाब से देखे जाते हैं। कृष्णलाल पंवार जी को मिले छत्तीस सौ, इनको जीत के लिए कितने चाहिए थे? उनतीस सौ चौंतीस पॉइंट तैंतीस। ठीक है, कितने बच गए लास्ट में? इनका घटाव करेंगे तो छः सौ पैंसठ पॉइंट छः। ठीक है, छः सौ पैंसठ पॉइंट छः वोट, ये वोट कृष्णलाल पंवार जी को ज़्यादा मिल गए जितनी आवश्यकता थी। कृष्णलाल पंवार जी को मिले इतने वोट, छत्तीस सौ चाहिए थे इतने, तो छः सौ पैंसठ पॉइंट छः जो वोट एक्स्ट्रा मिले हैं मत मूल्य के, वो कार्तिकेय शर्मा जी के साथ जोड़ दिए जाएंगे। तो कार्तिकेय शर्मा जी के कितने हो गए? कार्तिकेय शर्मा जी के इनको तो तेईस सौ तो मिले ही हैं, प्लस जो कृष्णलाल पंवार जी को जो आवश्यक मतों से ज़्यादा जितने मत मिले वो इनके साथ जोड़ दिए जाएंगे। तो इनको आप जोड़ दो छः सौ पैंसठ पॉइंट छः, ठीक है, तो ये बन जाएगा उनतीस सौ पैंसठ पॉइंट छः, उनतीस सौ पैंसठ पॉइंट छः, ठीक है। और इनको चाहिए कितने थे, किसी भी कैंडिडेट को जीत के लिए कितने चाहिए? उनतीस सौ चौंतीस पॉइंट तीन तीन, यानी कि इससे ये ज़्यादा हो गए वोट, तो ये कैंडिडेट जीत गए। ठीक है, कांग्रेस का समझते हैं। कांग्रेस को उनतीस एम एल ए, उनतीस सौ, इनके इकतीस एम एल ए थे टोटल कांग्रेस के। एक जो है किरण चौधरी जी, उनका वोट रिजेक्ट हो गया। एक दूसरे एमएलए थे बिश्नोई जी, कुलदीप बिश्नोई जी, उन्होंने बीजेपी को वोट दे दिया। तो यानी कि इनके टोटल वोट कांग्रेस को कितने मिले? उनतीस। तो उनतीस मिले, उनतीस विधायक थे, इनको किसी भी व्यक्ति, किसी भी एमएलए ने द्वितीय वरीयता का एक भी वोट नहीं दिया। तो इनके फाइनल टैली कितनी हो गई? इनकी तो उनतीस सौ हो गई, इनकी तेईस सौ थी, छः सौ पैंसठ और मिल गए, उनतीस सौ पैंसठ पॉइंट छः हो गए। तो ये विनर हो गए और ये हार गए। समझ में आएगा नहीं? प्रथम वरीयता, प्रथम वरीयता के क्रम में देखेंगे तो कार्तिकेय शर्मा जी को तेईस वोट मिले थे, इनको उनतीस मिले थे। लेकिन जब द्वितीय वरीयता के वोट काउंट किए तो कार्तिकेय शर्मा जी आवश्यक उनतीस सौ चौंतीस पॉइंट तीन तीन मूल्य से ज़्यादा वोट लेके चले गए, तो ये जीत गए। ठीक है, इस हिसाब से सेकंड वरीयता का वोट गणित होता है। इंडियन एक्सप्रेस ने एक आर्टिकल छापा था, how Ajay Maken lost by two third of his vote. उनको उनतीस सौ मिले हैं और उस उनके जो कैंडिडेट थे उनतीस सौ पैंसठ या उनतीस सौ छियासठ राउंड फिगर में करेंगे इतने आ जाएंगे। कार्तिकेय शर्मा जी से ज़्यादा मत लेकर भी कैसे हार गए अजय माकन। ये जो लाइव हिंदुस्तान का आर्टिकल है ये प्रथम वरीयता के वोटों की बात कर रहा है। प्रथम वरीयता में तो उनको कम मिले थे कार्तिकेय शर्मा जी को वोट और अजय माकन को ज़्यादा मिले थे, लेकिन जब द्वितीय वरीयता की काउंटिंग हुई तो कार्तिकेय शर्मा जी जीत गए, अजय माकन जी हार गए। तो मैं समझता हूँ आपको ये जो आर्टिकल छपे थे इनकी पूरी गणित और हिस्ट्री समझ में आ गई होगी। ऐसा ही ऐसा ही हुआ था महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में भी rajya sabha की सीटें हुई थी, वहाँ पे कैंडिडेट थे एक धनंजय महादिक, ये थे बीजेपी के, एक कैंडिडेट थे शिवसेना के संजय पवार जी, शिवसेना के संजय पवार। संजय पवार जी भी धनंजय महादिक से सेकंड वरीयता की वोटों की गिनती हुई, सेम प्रोसेस था, उसी आधार पे वो जीत गए। ठीक है, मैं समझता हूँ आपको समझ में आ गया होगा पूरी गणित। अब एक सिचुएशन देखते हैं, अगर कुलदीप बिश्नोई जी जो कांग्रेस के एमएलए थे उन्होंने क्रॉस वोटिंग नहीं की होती, यानी कि उन्होंने बीजेपी को वोट नहीं देके कांग्रेस के अजय माकन को वोट दिया होता। ठीक है, अब पीछे आ जाओ, इनको पूरा इरेजर। ठीक है, अगर कुलदीप बिश्नोई जी, कुलदीप बिश्नोई जी ने इन कार्तिकेय शर्मा जी को वोट नहीं देके अजय माकन को वोट दिया होता तो टोटल वोट तो अट्ठासी थे, इसमें से एक घट, एक घट जाता, इनके बच जाते बाईस, इनके हो जाते तीस, टोटल वोट तो अट्ठाईस ही हैं, छत्तीस, बाईस और तीस हो जाते हैं, इनके टोटल वोट अट्ठाईस ही हैं। तो तीस का मतलब हो गया इनकी वैल्यू कितनी आ गई, तीन हज़ार, इनकी बाईस है तो बाईस सौ, इनकी छत्तीस सौ। ये तो कैंडिडेट कृष्णलाल पंवार जी तो जीत ही गए क्योंकि उनतीस सौ आवश्यक कितने हैं, उनतीस सौ चौंतीस पॉइंट तीन तीन, कृष्णलाल पंवार जीत गए। अजय माकन भी तीन हज़ार हो गए, इनके वोट उनतीस सौ चौंतीस से ज़्यादा हो गए, तो ये भी जीत जाते और ये कार्तिकेय शर्मा हार जाते। अपने को सेकंड वरीयता के वोट देखने की जरूरत ही नहीं पड़ती अगर कांग्रेस के जो एमएलए हैं कुलदीप बिश्नोई जी वो वोट डालते। ठीक है, अगर उन्होंने क्रॉस वोटिंग नहीं की होती, टोटल वैलिड वोट अट्ठासी रहते, जीतने के लिए वही उनतीस सौ चौंतीस पॉइंट तीन तीन होते, अजय माकन को उनतीस प्लस एक उनका मिल जाता, तेईस तीन हज़ार हो जाते, अजय माकन जीत जाते। हमने को सेकंड प्रेफरेंस के वोटों की गिनती करने की जरूरत नहीं पड़ती, जैसा कि rajya sabha के जो राजस्थान में rajya sabha के चुनाव हुए थे उसमें अपने को देखने को मिला था। ठीक है, अगर आप ये सवाल पूछो कि किरण चौधरी जी ने, किरण चौधरी जी ने वैलिड वोट की जो उनका वोट रिजेक्ट हुआ, वोट रिजेक्ट नहीं होता, तो वैलिड वोट, वैलिड वोट कितने हो जाते, एटी नाइन हो जाते, eighty nine divided by two plus three, तो ये भी तीस से कम ही आता, यानी कि जिसको तीस एम एल एज का वोट समर्थन मिल जाता वो जीत जाता। अगर उन्होंने उनका वोट खारिज नहीं होता किरण चौधरी जी का, तो अजय माकन जी को तीस मिल जाते। रिक्वायर्ड भी अगर आप इसको प्लस वन करोगे तो तीस से कम ही आएगी, उनतीस सौ समथिंग कुछ आएगी, यानी कि तीस एम एल ए से कमी। अगर जिसको तीस एम एल ए का वोट समर्थन मिल जाता वो जीत जाते। तो किरण चौधरी जी का भी अगर वोट खारिज नहीं होता, अगर उन्होंने सही प्रेफरेंस भरी होती, टिक वन लगाया होता टिक की जगह, तो भी आराम से अजय माकन जी जीत जाते। अब उसमें भी अपने को सेकंड प्रेफरेंस के वोट देखने की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि जो आवश्यक जो मत मूल्य हैं उससे ज़्यादा वोट अजय माकन जी को मिल जाते, कृष्णलाल पंवार जी और वो मिल जाते, दोनों, दोनों जीत जाते, कार्तिकेय शर्मा जी हार जाते। मैं समझता हूँ आपको ये पूरी गणित समझ में आई होगी। अब कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। Should be a member of domicile, यानी कि निवासी, मूल निवासी।
Of the state from which he is elected to Rajya Sabha. यानी कि अगर किसी व्यक्ति को rajya sabha के लिए निर्वाचित होता जिस राज्य से, जैसे कि रणदीप सुरजेवाला जी हैं, वो राजस्थान से निर्वाचित हुए हैं, वो हैं कहाँ के मूल रूप से, मूल निवासी के कहाँ के हैं, हरियाणा के, और निर्वाचित होके गए हैं राजस्थान के, तो ऐसी तो कोई आवश्यकता है नहीं कि हरियाणा का आदमी rajya sabha से निर्वाचित नहीं हो सकता, उस, वहीं उसी राज्य का मूल निवासी होना चाहिए, कोई आवश्यकता नहीं। अजय माकन जी हैं, अजय माकन जी मूल रूप से दिल्ली के निवासी हैं, हरियाणा से चुनाव लड़ा था, तो ये इस तरह की कोई बाध्यता नहीं है। तो आंसर है no. What is the minimum age requirement to become a member of Rajya Sabha? Rajya Sabha के, rajya sabha के सदस्य निर्वाचित होने के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? तीस ईयर है। लोकसभा के लिए आप सब जानते हो पच्चीस वर्ष है। राष्ट्रपति, राज्यपाल और ग्राम पंचायत के किसी चुनाव के लिए कितनी आवश्यकता होती है वो आप कमेंट सेक्शन में लिखना, कितनी कितनी, पैंतीस है, इक्कीस है, जितनी भी है, ठीक है। क्या क्रॉस वोटिंग के संबंध से संबंधित सदस्य, जैसे एक जो राज्य, राजस्थान में rajya sabha का चुनाव हुआ था, शोभा रानी कुशवाहा जी हैं एमएलए धौलपुर, उन्होंने हैं तो बीजेपी की, उन्होंने कांग्रेस के कैंडिडेट को वोट डाल दिया, और कुलदीप बिश्नोई जी जिन जो कांग्रेस के थे उन्होंने बीजेपी समर्थित कैंडिडेट को वोट डाल दिया। तो क्या एंटी डिफेक्शन लॉ, दल बदल कानून के तहत दोनों की विधानसभा की सदस्य समाप्त हो जाएगी? क्या वो विधानसभा के सदस्य नहीं रहेंगे? नहीं, विधानसभा के सदस्य रहेंगे, उनकी सदस्यता कहीं नहीं जाएगी। हालाँकि पार्टी उनके ऊपर जो कार्रवाई करनी चाहिए करे, अगले चुनाव हो तो उसमें कांग्रेस का, कांग्रेस से टिकट नहीं दे उनको, कांग्रेस की प्राथमिक सदस्यता से बाहर कर दे, जो भी कार्रवाई करनी चाहिए पार्टी करेगी। लेकिन विधानसभा के सदस्य से जो विधायक है, माननीय विधायक हैं, वो माननीय विधायक रहेंगे, उनका जो भी पाँच साल का टर्म हो वो पाँच साल का टर्म पूरा करेंगे। दल बदल कानून इसमें क्रॉस वोटिंग के ऊपर लागू नहीं होता, ठीक है। आपने rajya sabha की कैसे गिनती होती है, क्या होता है, वो आपको उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो फेसबुक आईडी है अंकित पचार, और कोई भी क्वेरी हो आप मुझे फेसबुक पे या फिर कमेंट सेक्शन में बता दो, उनका अपन जो भी उत्तर होगा वो आपको करने की पूरी कोशिश करेंगे। और अभी राष्ट्रपति के चुनाव भी आ रहे हैं, अठारह तारीख को जुलाई में, जुलाई में होने वाले हैं चुनाव, उसके संबंध में उनके किस हिसाब से वोटिंग होती है, मतमूल्य कितना होता है, किस हिसाब से काउंटिंग होती है, उसके बारे में अगर कोई समझना चाहो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, उसके ऊपर भी अपने एक अलग से वीडियो बना लेंगे, ठीक है। धन्यवाद, thank you.